भारत के प्रथम प्रधार मंत्री पंडित ज्वाहर लाल नहरू की सोंबार को 55 प्रद्नेत थी थी पूरे देश में नहरू को याद कर उन्हें श्रधांजली दी गई वहीं अगर बात हर्याना की करे तो यहां लाडवा में कॉंग्रसियों ने उनकी प्रतिमा पर पुष्प अर्पिट कर उन्हें श्रधांजली दी वहीं लोकसभा चुनाव में वोई हार पर भी चिंतन किया आपको बता दे कि पढ़ने ते ज्वाहर लार नहरू की कल पुणने ती थी ज्वाहर लार नहरू की 27 मई 1964 को दिल का दोरा पढ़ने से मृत्यू हो गई थी लेकिन आज मीं नहरू देश के लोगों के दिलों में जिन्दा है हार के तो कई कारण है कई कारण है हार के जैसे कि अब लोगों को ऐसा लगया कि देश खत्रे में है और मुदीज को बचा सकता है तो बात ये थी दूसरा जो है मैं निजी तोर पर समझता हूँ कि जो हमारा अलाइस थे वो कभी भी ये इंप्रेशन निदेश के कि हम एक किसी धंड़े के नीचे कठे हो जाएंगे उन्होंने राहूल जी को हमेशा जो है कभी ये नहीं कहा कि राहूल हमारे लीडर होंगे जैसे यूपिय तो सबसे बड़ा घटक है वो निदेश के और अपने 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 आशायां उमीदें थोड़ा जगाली थी लोगों में संदेश चला गया था कि जो राहूल जी का मैनिफेस्ट हो है वो इंप्लीमेंट कैसे होगा वो तो हो इन सकता है क्योंकि वो तो प्रधानमद्री बनने वाले नहीं है ऐसी ऐसी कुछ बातें थोड़ी चली थी देखे जी संग्टन का ना होना तो अच्छी बात नहीं है लेकिन मातर एक संग्टन नहीं था आप मैं कहता हूं कि यहां अभी डिवाइड़ी भी नहीं थे सब कॉंगरेशन सब लीडर मेरे साथ लगे वह थे यहां तो बिलकुल एकता से लड़े और नहीं कोई जाती पात दे कि लोगों ने मुझे जो है मुझे बोट दिया कहीं कम कहीं ज़्यादा लेकिन मेरी इसेदार इस सब्सक्राइब रही बिदान जबा चुनाब के लिए आगे क्या कॉंगरेश के लगेती रही है मेनत और कोई तरीके ने दिर इस नो सब्सक्राइब लड़ना चालते हैं और जो चुनाब लड़ना चालते हैं दे विल है टू वर्क वर्य वर्य हार्ड अब जौला नहरुजी की आज पूनी थी तीपे क्या संदेश देना चाहिए उनके योगदान को जो जंगेजादी में दिया उन्होंने और जो इस देश के लिए सपना लिया था उसको उनसे प्रणना लेकि वो चीज़े हमेशा हमें कि भूलाने वाली नहीं है